Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. Guys, हम उनहत्तर हज़ार अध्यापक भर्ती परीक्षा से अपडेट न्यूज़ 21 जनवरी को जो सुनवाई होने वाली थी वो लेकर के प्रेजेंट है। जैसा कि हम लोग सोच रहे थे वैसा कुछ नहीं हुआ, फिर इस पे रोक लग गई हुई है। सहायक शिक्षक भर्ती के जो है रिजल्ट घोषित करने पर हाई कोर्ट की 28 तक रोक, कोर्ट पे कोर्ट जो रोक पे रोक लगती जा रही है, देख रहे हैं हम। चलिए आपको पूरे अपडेट न्यूज़ से आपको परिचित कराते हैं। लखनऊ में जो सुनवाई हुई है, सहायक शिक्षक के लिए करीब बन जो है उनहत्तर हजार पद के जो है परीक्षा के परिणाम घोषित करने पर इलाहाबाद जो है कोर्ट की लखनऊ बेंच ने रोक लगा दी है। फिलहाल इसका जो है परिणाम 28 जनवरी तक नहीं घोषित किया जा सकेगा। इलाहाबाद जो है हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच ने सरकार की दूसरी सबसे बड़ी शिक्षक भर्ती परीक्षा के जो है रिजल्ट पर 28 जनवरी तक रोक लगा दी है और 6 जनवरी 2019 को उनहत्तर हजार अध्यापक भर्ती परीक्षा करवाई गई थी और 22 जनवरी तक जो है इसका रिजल्ट घोषित करने को था। उत्तर प्रदेश में जो है सहायक शिक्षकों की जो है उनहत्तर हजार अध्यापक भर्ती परीक्षा की जो है क्वालिफाइंग मार्क्स को हाई कोर्ट के जो है लखनऊ बेंच के समक्ष चुनौती दी गई है। तो गाइस अब इसके रिजल्ट में फिर व्यवधान आ रहा है। यहाँ देखेंगे सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के परिणाम में कट ऑफ को इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है और इससे पहले जो है कोर्ट ने आज तक परिणाम घोषित करने पर रोक लगाई थी। आज भी करीब दो घंटे चली बहस के बाद कोर्ट ने फिलहाल यथास्थिति बरकरार रखने के लिए दिया आदेश। अगली सुनवाई के लिए 28 जनवरी की तिथि तय की है। बहस के दौरान सरकार की ओर से दलीलें दी गई कि अध्यापक का पद महत्वपूर्ण है, लिहाजा मेरिट से समझौता नहीं कर सकते। गौरतलब है कि जो है सामान्य वर्ग में पैंसठ तथा आरक्षित वर्ग में साठ फीसद के अंक पाने वाले अभ्यर्थी ही इस परीक्षा में क्वालिफाई माने जाएंगे और जो शिक्षक भर्ती परीक्षा की जो है आदेश आवेदन कर सकते हैं। यह कट ऑफ 2018 की शिक्षक भर्ती के मुकाबले 20 फीसद अधिक हैं और 2018 की शिक्षक भर्ती परीक्षा में 40 और 45 फीसद अंक जो है रखे गए थे।
पहले जो है शिक्षा मित्रों का कहना है कि जुलाई 2017 में सुप्रीम कोर्ट ने जब इनका समायोजन रद्द किया तो यह भी कहा था कि आगामी दो भर्तियों में इनको वेटेज अंक और उम्र में छूट दी जाएगी और इनमें जो है अड़सठ हज़ार पाँच सौ पदों की एक भर्ती 2018 में हो चुकी है और उनहत्तर हज़ार अध्यापकों की जो पद की भर्ती दूसरी परीक्षा हाल ही में 6 जनवरी को हुई। परीक्षा से जो है पहले किसी तरह का कट ऑफ तय नहीं किया गया था। कोर्ट बेहद सख्त कहा, अभ्यर्थियों का जो है ख्याल न होता तो निरस्त कर देते भर्ती, कोर्ट ने कहा है। अब गाइज ये तो अपडेट न्यूज आपको पता ही है। अब आगे हम क्या डिस्कस करें, आई होप आपको पता हो गया होगा कि अभी आज कुछ नहीं हुआ, डिस्कस के बाद कोई फाइनल रिजल्ट नहीं आया। तो आई होप आपको कुछ अपडेट और मिली हो तो आप उससे भ्रमित न होइए। आप आठ तारीख तक आप इंतज़ार करिए। अब लगता है कि भर्ती फंसती जाएगी, जल्दी फाइनल नहीं होने वाला है। देखते हैं क्या होता है, अब इंतज़ार करना है। बहुत सारी बहस हुआ है इसमें, तो अगली भर्ती का हम।